Hello students, good morning, I am Amta Man आज मैं कप्छाचार के बच्चों को आधनिक विज्ञान का लेशन 4 पढ़ाऊंगी Students, लेशन 4 आपका क्या है? जन्तूओं में अन्कूलन जन्तूओं में अन्कूलन को इंग्लिश में क्या बलते हैं बच्चों? Adaptation and Animal जन्तूओं को जीवित रहने के लिए उनके जीवन के अनुसार जो है अन्कूलन की योग्यता की आवशकता होती है जैसे बहुत साल पहले प्रिथिवी पे डैनासोर रहते थे लेकिन कुछ समय बाद ये नहीं रहा पाए क्यों नहीं रहा पाए क्योंकि प्रिथिवी की जलवाई जो है अचानक बहुत ठंडी हो गई और इस ठंडी की condition को इस्थिति को हुआ जो है सहन नहीं कर पाए जिसके कारण भी मर गए तो प्रकृत संसार में एक ऐसा प्रकृत संसार में एक पाउधा या एक जानवर स्वयम को जीविद को विशेश परिस्थिति या अनकूलन लगने वाले वातावरण में बदल देता है इस प्रक्रिया को अनकूलन कहते हैं जैसे कहने मतले में बच्चो कि प्रकृति के अनुसार अपनी स्थिति को ढालने की प्रकृतिया को अनकूलन कहते हैं सजीव जो प्रिस्थिति के अनुसार स्वयम को ढाल लेता है वे नहीं मरते हैं जो नहीं ढाल पाता है वो मर जाता है ये क्या होता है वाज्टों सजी वों के घर या प्राकृतिवाust कुरेंट के वाश्ट कैरें, ऋब्राकृतिक वाज जो है अपना घर बनाते हैं वावई ये जन्तु जो हवा मोड़ने वाले हैं कुछ जन्तु जो व्रिक्षी हैं जो पौधो पेड़ पौधो पर राने वाले हैं तो इस तरह से कई सभी तरह के अनिमल्स को रहने के लिए अलग-अलग तरह के घर बनाने की अलग-अलग विवस मानव हो तो यह जन्तु अपना मकान जमीन के ऊपर ही बनाते हैं अस्थन पर वाता वरड एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर भिन रहता है और जमीन पर भूमी पर एक जगह से दूसरी जगह के अट्मासफेर में कुछ भिन्नता जरूर होती है लेकिन वह अपना मकान जमीन पे ही बनाते हैं चाहे वो ठंडी का मौसम हो या गर्मी का मौसम है बरसात का मौसम हो तो अपने रहने के लिए तो मकान के आउशकता सभी जिवों को हैं तो जैसे एनिमल्स हैं अस्थली जन्तु जो हैं वो जमीन पे मकान अपना बनाते हैं और जो ब्रिक्छ वाले जन्तु ह जैसे मचली उचिप में अपना रहने का मनाती है ओभर्चर जन्तु जैसे तीनों की अस्थान पर आते हैं जमीन पर जमीन पर अदर बीज़rie में भी रहते हैं तो ऐस तरह से जंतु जो अपने अपने हिसाब से अपने रहने का और खाने का विवस्था स्वयम बना लेते हैं वहतावरण के अनुशा थैंक्यू वच्चू इसके आगे में कल पढ़ाऊंगे